हलो फ्रेंट्स मैं डॉक्टर अशुक शर्मा हमारे यूट्यूब चैनल एस्टो मास्टर में आपका स्वागत है आज हम चर्चा करेंगे कि कुडली देखकर कैसे पता चले कि किसी व्यक्ति विशेश को कौन सी बिमारी होने वाली है या कौन सा रोग किस घ्रह से मिलेगा आप बेल आइकन मुटल को प्रेस करें और हमारे चनल को सब्सक्राइब करें तो दोस्तों जो 30 मेना एक नियम है वो नियम यह है कि जो काल पूरुष कुडली है काल पूरुष कुडली में पहला भाव आपके खुद का भाव है स्वैम का भाव है या इसे देह भाव भी कहा है यानि कि आपका फिजिकल बॉड़ी तो आपको जब भी कभी लाइफ में कुछ भी होना है वो आप ही के साथ होना है तो जो बाकी के बारा भाव है पूरे चार्ट के अंदर उसमें से एक भाव को निकालिए और 11 भाव को एक तरफ करिए हर भाव से चीज आपके साथ जी और ग justement फीकर दोसे का symmetry कई पर भी इडित होगा या उसे कोई परेशानी कास्ट होगा तो इसका मतलब यह है कि आपको पहले भाव को जादा मैं उल्य बन्ले ज़्लीत देनी है या जादा महतों देना है हर चीज में क्योंकि वह आप खुद तो फर्स हाउस में हम लोग आपकी बोड़ी को देख रहे हैं और बोड़ी में भी आपका हेड पॉर्शन यानि कि आपका गले के उपर का जो हिस्सा है सर है उसे देखते हैं कालपुरी स्कुर्णली में अब प्राश्रची ने आपकी पूरी बोड़ी को बारा भागों में बाटा हुआ है और इन बारा भागों में जिस भाग में कोई भी अशुब घ्रय होगा या उस भाव का जो स्वामी है वो बिडित होगा तो उस हिस्से के अंदर आपको बिमारी विशेश का सामना करना पड आपके फार्स थाउस के अंदर जब भी कोई मैलेफिक प्लाइनट बैठेगा जैसे कि मां लो मंगल बैठता है या सुरिय के केस में भी दिखा जाता है शनी बैठता है तो आपको अक्सर हेड़क की सिकायत रहती है, सरदृत की सिकायत रहती है आपके सिर में भारीपन रहत है ठीक उसी तरह आगर मान लो फोर्थ हाउस है तो वो आपके चेस्ट का एरिया है तो जब भी कोई फोर्थ हाउस में मैलेफिक प्लैनेट बैठेगा अशुप घरह बैठेगा तो वो आपको चाती के अंदर रोग देगा वो आपको कफ के के रोग हो सकते हैं फेफडों के रोग हो सकते हैं हाट के रोग हो सकते हैं पेट के उपले हिस्से के रोग हो सकते हैं इसी तरह बार्वे भाव में जाएंगे तो आपके पैरों में दिक्कत दे सकता है कि बार्वा भाव आपके पैरों का है तो ठीक इसे तरह हैं पूरे शरीर को प्राश्री जोतिस में 12 हिसों बाटा है और अलग लग जितने जो आचारे हुए है उन्होंने भी यही लिखा हुआ है वो उन्होंने भी प्राश्री नियम को ही फॉलो किया है अब जातक अलंकार है वो भी यही कहती है कि देखो बिमारी देने वाले ना हम लोग जब सिध् नहों तब यह गरे नसर की रूप से शुब गरे हैं लेकिन अगर चंदर्मा नीच आया अस्त है तो यह चीड चंदर्मा यह आपके लिए कभी भी शुब गरे नहीं होगा आपके लिए नसर की रूप से पाप गरे जो है या अशुब गरे कहें राओ के तुशनी मंगल सोर्य यह पाप गरे नसर की रूप से तो कहने का मतलब यह हुआ यह जो गरे हैं जब आप रोक के बारे में किसी भी भाव का अनालिसिस करेंगे या किसी कुडली का अनालिसिस करेंगे सिलेशन करेंगे तो आपको समझ में आएगा जरूरी नहीं कि रखेगा हो आपको हमेसा सुच्थ ही रखए आप और जो अशुब आपको बीमारी ही देगा ऐसा नहीं होगा हम चंद्रमा को लेते हैं चंद्रमा शुप गर हैं लेकिन आपकी हेल्थ खराब करने में आपको बीमार करने में चंद्रमा का भाउत बड़ा हाथ है चंद्रमान चार्ट में किसी वी व्यक्ति का अगर कमजोर है या अशुब है तो निश्चित रूप से वह मनुश्य रोगी रहेगा बाकी घरों की स्थिति कुछ भी हो रोग कम हो सकता है वो जो परेशानी कम हो सकती है लेकिन आप उसे बच नहीं सकते तो हम चार्ट में ये पता करने की कोशिश करें कि बिमारी क्यूं हो रही है या कहां से आ रही है किस तरह की बिमारी होगी तो सबसे पहले आप लगन को देखिए लगन जो है वहां पे जो लगनेश है फर्स्ट हाउस का लॉड उसका स्वामी अगर वो अशुब है तो आपकी हैल्थ खराब रहेगी या वहां पर कोई भी पापी घर बठा हुआ है तो आपका हैल्थ खराब रहेगा शुब होना बहुत जरूरी है पहले घर का अधर्वा आदी के बाद अग्सर फीमेल का सिकायत रहेगा की हूँ को को हैंड़ेक होता है उनको सर्वाइबल का सरवाइबा कर अपर शॉड्डर पें करते हैं ठीक है उनका गरतन कें इस सश्ट यसाथ्न का प्रव्लम होता है उनको इर्रिटेशि auf हो जाता है छो चुशटषटी बा si, आठोई घर में जाकि भीमारिया लंबे समय तक चलती है या क्राइज बंती है बिमारिया वो कही बार आपकी मृत्यों कारण भी बंती है 12 फाउस में जाके ये है कि आपको जो बीमारी हुई है वो आपको इतना परिशान करते कि आपकी मिरत्य हो जाए आप बहुत लंबे समय तक हॉस्पिटलाइज रहें अस्पताल में रहें यह बारवे घर से पता सलता है तो चठे घर में जब पी कोई अशुप घरे आएगा तो हम लोग अक्सर क्या करते हैं हम लगू प्राश्री का जो नियमनग को भूल जाते हैं ज्यादा तर एस प्लॉजर्स क्या करते हैं वो यह कहते हैं कि किंदर में का जो भी घरे होगा ना वो नूटल होता है किंदर का जो लौड है आपकी कुंडली में वो नूटल कहलाता है और 3-6-11 जो है इसका अशुब क्यालाता है 6-8-12 का लोड भी अशुब क्यालाता है लेकिन अब वो क्या कहते हैं कि यहाँ पर अगर अशुब घरा आ जाए तो वो शुब हो जाता है नहीं ऐसा नहीं होता है मंगल आए चाहे राहु आए चाहे सूर्य आए आपको कई लोग कहेंगे यह बात कि राहु अच्छा है अब आपकी स्वास्त पी ठीक रहेगा आप शत्रु अपर भी हावे रहेंगे आप शत्रु हंता योग में जी रहे हैं लेकिन नहीं राहु आपको क्रॉनिक डिसीज यहाँ भी देगा ऐसी डिसी देगा जो एजिली डॉक्टर की पकड़ में ना आए ठीक है सूरिय भी यहाँ पर आपको प्रॉब्लम देगा आपको डाइजेसिस सिस्टम की प्रॉब्लम देगा आपका बॉंस में प्रॉब्लम देगा आपकी आँखों में प्रॉब्लम देगा आपकी immunity को वीग कर देगा हो सकता आप जोब में अच्छा कर जाएं ठीक है आपको थोड़ा सा यह वना आपको डेट ना हो लेकिन health खराब जुरू करेगा ऐसा नहीं होगा कि आप स्वस्त रहेंगे आठ में घर के घरे को देखिए जो भी घरे वहां पर आ रहा है वो आपको लंबी समस्याओं से जुजने के लिए बिल्कुल एक साइड में रख देगा आपको जुजना ही पड़ेगा आपको continue परिशान करेगा होगा तो जब भी चंद्रमा आपके चार्ट में खराब हो तो बिवारी होगी मंगल जो खुद आपकी बोड़ी को बोड़ी को रूल करता है आपकी बोड़ी में जो अनर्जी है उसको रूल करता है आपकी सारे जो छमता है जो आपका स्टेमिना है उन सब को मंगल रूल करता है अगर मंगल चार्ट में खराब होगा तो इन चीजों में गड़बड आएगी आप कोई भी चीज आराम से comfortably easily नहीं कर पाएंगे तो घरे चार्ट में सबसे ज़्यादा important बाकी कुछ कहते हैं कि राहू राहू ये करता है मंगल ये करता है सोर ये करता है ब्रस्पति करता है वो ठीक है वो वो बिमारियां देते हैं लेकिन बिमारियां होती किस पर है चंदर में आपका मन है मन से बिमारी एंट्री करती है ये आपके सभी से बिमारी एंट्री करती है वो बंगल है इन दो घरों का अच्छा होना जरूरी है आपको कितनी ऐबड़ी विमारी हो चाहे राहू कैंसर न दे रहा हूं चाहे आपको जूपिटर आपको अस्थमाही यह न दे रहा हूं अगर य chưa अच्छे है तो आप इन चीजहों को आजानी से जहल जाओगी तो आपको सबसे पहले यह है आप किसी भी क्वालिफाइड एस्ट्रोजर से अपना चार्ट अनलिसिस करवा लेजिए आपको पतासर जाएगा कौन सी विमारी किस घरे की वज़े से कब हो रही है और कब तक रहेगी इसके ठीक होनी की क्या प्रोबिलिटी है या ठीक नहीं हो की आपको जोती समझ में आती है आप स्वेम भी देख सकते हैं तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट में जरूर बताएं और इस तरह के वीडियो आगे देखने के लिए भी हमारे चैनल से जुड़े रहे हैं आज के लिए इतना ही थैंक्यू कर लोगे चैनल से थान।